सो फाइनली 21 जून को fullmoon आ रहा है। किस किस को इंतज़ार रहता है fullmoon का, न्यू मून का एंड पोर्टल का? ये हर मंथ में आता है और मिरेकल लेके आता है। अगर किसी की Wish बहुत टाइम से मैनिफेस्ट नहीं हो रही है या कोई अपनी हीलिंग नहीं कर पा रहा है, आप लाइफ में जिस फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं अगर आप नहीं बढ़ पा रहे हैं ना, तो आपके लिए तीन मौके हर मंथ में आते हैं जिस टाइम आप अपनी इच्छा को इंस्टेंट पूरी कर सकते हैं। और जून का fullmoon आ रहा है, ये strawberry fullmoon है। इसे strawberry fullmoon क्यों कहा जाता है? क्योंकि ना इस महीने में जो स्ट्रॉबेरी है बिल्कुल पक जाती है और उसका टेस्ट बहुत अमेजिंग लगता है। तो अगर आप चाहते हैं कि fullmoon वाले दिन आपकी Wish पूरी हो जाए तो ये वीडियो इन तक देखना ही है आपको, क्योंकि ये वीडियो बहुत मैजिकल होने वाली है। बहुत नई कोई टेक्निक नहीं बताने वाली हूँ इस वीडियो में, बहुत सारे गाइडेंस देने वाली हूँ जिसके ज़रिए आप अपनी लाइफ को चेंज कर पाएंगे। क्योंकि ये fullmoon ना बहुत अच्छे दिन को पड़ रहा है, यानी शुक्रवार को पड़ रहा है। और जब fullmoon शुक्रवार को पड़ता है तो हम बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं अपनी किसी भी चीज़ के लिए। पहली चीज़, शुक्रवार को पड़ रहा है तो आप अपनी ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं। किस तरह की ग्रोथ? फाइनेंशियल ग्रोथ। अगर आपको जॉब नहीं मिल रही है, घर में पैसे नहीं है, तो मटेरियलिस्टिक चीज़ें जितनी भी है ना, उन सभी को आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक दिन में, है ना। बहुत मैजिकल fullmoon. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना देर किए। Hello and hi to all my beautiful people, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं, खुद का ध्यान रख रहे हैं एंड सबसे इम्पॉर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं एंड अपनी अपनी सोल पर्पज़ की ओर आगे बढ़ रहे हैं। आज की ये वीडियो बहुत मैजिकल होने वाली है। इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि fullmoon को आपको क्या-क्या करना चाहिए मॉर्निंग से नाइट तक। जी हाँ, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चैनल पर आप नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। बगल में बेल आइकन है जिसे ऑल पर प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, तभी आपको फ्यूचर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा और सबसे पहले आप वीडियो को वॉच कर पाएंगे। तो शुरू करें वीडियो को और जानते हैं कि मॉर्निंग में उठने के साथ साथ fullmoon वाले दिन आपको क्या करना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि ये वीडियो अगर आपको नेक्स्ट fullmoon को मिल रही है या बाद में कभी भी मिल रही है तो आपके काम की नहीं है, बिल्कुल नहीं। आप कभी भी fullmoon आ रहा है किसी भी मंथ में तो आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। और fullmoon का मतलब बहुत सारे लोग पूछते हैं, fullmoon का मतलब सिंपली पूर्णमासी है ना। तो आपको क्या करना है, मॉर्निंग में उठने के साथ साथ अगर ये आपकी आदत नहीं है तो आपको आदत डाल लेनी चाहिए। ये चीज़ आपको अपने डेली रूटीन में शामिल कर लेनी चाहिए, क्योंकि जब आप ऐसा करना शुरू करते हैं तो आपकी लाइफ धीरे धीरे इतनी मैजिकली चेंज होती है कि आपको यकीन नहीं होगा कि जो पहले आप थे, जिस पैटर्न में जी रहे थे, जो आपके माइंड में भरा रहता था नेगेटिव थॉट्स, वही इंसान है, आज 21 दिन बाद इतना चेंज हो गया। करना क्या है, मॉर्निंग में उठने के साथ साथ यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड कीजिए जितना हो सके। आपके लाइफ में जो भी चीज़ें हैं, अच्छी हैं बुरी हैं, डजेंट मैटर, अच्छी हैं तो उसके लिए थैंक यू कीजिए कि उस चीज़ की वजह से आप आगे बढ़ पा रहे हैं। कोई पर्सन है, सिचुएशन है, कोई चीज़ है, एनीथिंग जो भी आपके पास है और पॉजिटिव है, आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड कर रही है, तो उन सारी चीज़ों के लिए यूनिवर्स को धन्यवाद बोलिए। जो चीज़ें बुरी हैं उनके लिए क्यों धन्यवाद बोलना है भाई, उससे आप कुछ ना कुछ सीख रहे हो, ठीक है। तो जब भी लाइफ में कुछ बुरा होने लगे, ख़राब सिचुएशन आ जाए ना, तो बिल्कुल घबराना नहीं चाहिए। वो हमारा टेस्ट होता है जिसमें और ज़्यादा पॉजिटिव होने की ज़रूरत होती है और ज़्यादा स्ट्रांग होने की ज़रूरत होती है, तभी आप उस टेस्ट को पास कर पाएंगे और फिर से आपकी जो न्यू लाइफ शुरू होगी पहले से ज़्यादा बेटर होगी। तो अगर आपकी लाइफ की सिचुएशन अच्छी नहीं है तो इसमें दुखी होने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई ऐसा समय नहीं है जो बीतेगा नहीं। अगर सुख है तो सुख भी बीत जाएगा, उसके बाद कुछ ना कुछ तो मिलेगा, चाहे फिर सुख ही मिल जाए या दुख ही मिल जाए। और अगर दुख है तो वो समय भी बीत ही जाना है। तो इसलिए इन सब चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व होने की ज़रूरत नहीं है। तो आपके पास जो है उसके लिए भी ग्रेटिट्यूड, जो नहीं है उसके लिए भी, जो अच्छा है उसके लिए भी, एंड जो बुरा है उसके लिए भी। क्या आप उस चीज़ से कुछ ना कुछ सीख रहे हैं, लेसन ले रहे हैं कि आपको लाइफ में क्या नहीं करना है। ठीक है जी। ये करने से होगा क्या? ये करने से ये होगा, जब आप किसी इंसान को थैंक यू बोलते हो तो उसे कैसा फील होता है? बहुत अच्छा लगता है। उसे एहसास होता है कि वो किसी की लाइफ में कुछ ना कुछ तो बहुत अच्छा किया है जिसकी वजह से उसको लोग थैंक यू बोल रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह से यूनिवर्स भी है। यूनिवर्स क्या है, भगवान क्या है, परमात्मा क्या है? एक एनर्जी जिन्हें हम देख नहीं सकते। अगर आपकी क्षमता है तो आप फील कर सकते हैं। आप चाहोगे कि आपको दिख जाए तो ये कलयुग है गाइस, इसमें भगवान को एकदम साक्षात देखना पॉसिबल नहीं है। आपकी शक्ति ही, आपकी पावर ही उतनी नहीं है कि आप देख पाओ, ठीक है। आप उन्हें झेल ही नहीं पाओगे, इतनी ज़्यादा पावर हमारे अंदर नहीं है, हमारी बॉडी उस काबिल नहीं है कि हम उन्हें देख पाएँ। तो आप फील कर सकते हो। फील कैसे कर सकते हो? जैसे आग है, आग कैसे है, इसमें भी परमात्मा है। पानी है, इसमें भी परमात्मा है। हम सांसें ले रहे हैं। हवा है, इसमें भी परमात्मा है। अगर आप देखना चाहो, ढूंढना चाहो, फील करना चाहो तो कण कण में भगवान है। तो उन्हीं भगवान को या आप जिसे भी मानते हो, उन शक्ति को धन्यवाद बोलो बहुत सारा, अनगिनत, जितना बोल सको। उसके बाद आपको उठ जाना है और करना है अपने घर की क्लींजिंग। अब ये क्या होती है? झाड़ू पोछा? जी नहीं, spiritual क्लींजिंग की मैं बात कर रही हूँ। वैसे आप पोछा भी लगा सकते हैं जिससे घर की नेगेटिविटी दूर होती है।
तो आप इस बार, क्योंकि इस बार fullmoon पड़ रहा है शुक्रवार को, अगर गुरुवार को पड़ता है तो हम नमक वाला पोछा अवॉइड करते हैं, लेकिन इस बार शुक्रवार को पड़ रहा है तो डेफिनेटली आप नमक वाला पोछा लगा सकते हैं। इससे आपके घर के जर्म्स मरते हैं, बैक्टीरिया दूर होते हैं एंड नेगेटिविटी भी दूर होती है। इससे आपके घर का वातावरण शुद्ध होता है और पॉजिटिविटी, जिसे हम भगवान कहते हैं, उनकी एनर्जी, उनकी वाइब्रेशन हमारे घर पर पड़ती है और हम पॉजिटिव होने लगते हैं। fullmoon को, न्यू मून को या पोर्टल वाले दिन को हर इंसान की, हर प्लेनेट की एनर्जी चेंज होती है। और इसके बारे में आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ सर्च किया करें, देखा करें। बहुत अमेजिंग लगता है सब कुछ जान के कि हम कितना कुछ कर सकते हैं, कितना कुछ जानने के लिए है। बस हम खा रहे हैं, जी रहे हैं, खा रहे हैं, सो रहे हैं, बस इसी में लाइफ जा रही है। तो इससे आगे भी कुछ है और जितना आप आगे बढ़ना चाहेंगे, जितना ही पॉजिटिविटी की तरफ आगे बढ़ना चाहेंगे, उतने ही अच्छे अच्छे आपको रास्ते मिलेंगे। लेकिन इसके लिए आपको जिज्ञासा बढ़ानी होगी खुद के अंदर की। तो आपको नमक वाला पोछा लगा लेना है या फिर अपने घर की spiritual क्लींजिंग करनी है। वो कैसे? स्मर्ज स्टिक आती है मार्केट में या फिर आप ऑनलाइन मंगा सकते हो, उसे जलाना है और वो बहुत बड़ी होती है। आप एक बार लाओगे तो काफ़ी टाइम आपका चल जाएगा, छः से सात महीने जा सकते हैं, क्योंकि डेली तो करना नहीं होता है। अगर आप डेली भी करो तो don't worry, कर सकते हो, बट डेली कोई करता नहीं है। आप हर शुक्रवार को करो, मतलब वीक में एक दिन कर लो, बहुत अच्छी एनर्जी रहेगी घर की भी आपकी भी। एंड आप खुद की भी क्लींजिंग करेंगे, वो कैसे? जैसे आप क्लॉक वाइज घर की क्लींजिंग कर रहे हैं। अच्छा, क्लींजिंग के ऊपर ना मेरी एक स्पेशल वीडियो है, उसे चेक ज़रूर कर लेना। तो आप अपने घर की क्लींजिंग कर लीजिए, जिसे हम सेजिंग भी बोलते हैं। तो आप धूप दिखा सकते हैं अपने हर घर में, या फिर वो जो लकड़ी आती है जिसे हम हुमाद कहते हैं, आप लोग जो भी कहते हो, उसे जला के दिखा सकते हैं। ये भी नहीं है तो उपला, कपूर, लौंग, मतलब जो भी हर्ब्स आते हैं आप उन्हें जला के, तेज पत्ते हैं ना, कुछ नहीं है, तेज पत्ते हैं वो भी आप जला सकते हो। इससे आपके घर के कीट भी दूर होंगे, जैसे मच्छर, बहुत सारे कीड़े मकोड़े, एंड आपके घर का वाइब्रेशन पॉजिटिव होगा और आपके घर में पॉजिटिविटी आएगी। आपकी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स है ना, कि जॉब में प्रॉब्लम है, सैलरी में प्रॉब्लम है, घर में पैसे आते रुकते नहीं हैं, मतलब ये जो सारी समस्याएं हैं ये आपकी लाइफ से धीरे धीरे करके पूरी तरह से क्लीन हो जाएंगी अगर आपने इसे डेली करना शुरू कर दिया तो। आप सिर्फ fullmoon को ही नहीं, हर शुक्रवार को कीजिए। इसके बाद आप जितना चाहें पूजा पाठ कर सकते हैं, मंत्रों का जाप कर सकते हैं, आप दान दे सकते हैं, fullmoon वाले दिन दान दीजिए, सबसे अच्छी चीज़। और हाँ, जब आप कोई भी चीज़ दान देते हैं, मतलब चैरिटी करते हैं, तो उसे हर किसी से बताइए मत। कहा जाता है कि जब आप दान करते हैं तो आप एक हाथ से करते हैं तो आपके दूसरे हाथ को भी नहीं पता चलना चाहिए। वैसे तो ये ह्यूमन नेचर है कि जब आप थोड़ा सा अच्छा कर लो ना, आप सबसे बताते चलते हो, सबसे बताते चलते हो। अपनी बुराइयां भले ही कितनी भी बड़ी हो वो छुप जाएगी, लेकिन आप कुछ अच्छा कर लो, थोड़ा सा अच्छा कर लो, थोड़ा सा भगवान में खर्चा कर लो, सब जगह लोग बताते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। आप कोई एहसान नहीं कर रहे हैं परमात्मा के ऊपर, जो उनका है उसी में से आप उन्हें ही दे रहे हो। तो यहाँ पे एहसान मत दिखाओ, आप लोग कोई एहसान नहीं कर रहे हो। आप खुद के लिए, ये चीज़ भी आप खुद के लिए कर रहे हो, अपने स्वार्थ में कर रहे हो, तो ठीक है, स्वार्थ में ही करो, लेकिन जब करो तो किसी से बताओ मत, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा चैरिटी कर सकते हैं, पैसे है तो उसका दान कर सकते हैं, वस्त्र का दान कर सकते हैं, आप गरीबों को खाना खिला सकते हैं। इन सारी चीज़ों से आपकी लाइफ में आती है बहुत सारी पॉजिटिविटी। और आपकी जो भी डिज़ायर्स है ना, जो भी एनीथिंग, अगर आप रिलेशनशिप सही करना चाहते हैं, अपना हेल्थ इम्प्रूव करना चाहते हैं, आप चाहते हैं आपकी ब्यूटी एनहेंस हो जाए, या फिर आप चाहते हैं फाइनेंशियल स्टेबल होना, आप जो चाहते हैं, घर लेना चाहते हैं, गाड़ी लेना चाहते हैं, आप जो लेना चाहते हैं वो सब कुछ आप ले पाएंगे। लेकिन ये जो गाइडेंस है ना, इसे आपको हर fullmoon को फॉलो करना पड़ेगा। इसके अलावा जब भी आपको मौका मिल जाए ये सारी चीज़ें डेफिनेटली आप कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, गुरुवार के दिन आपको नमक वाला पोछा घर में नहीं लगाना चाहिए, भगवान विष्णु बहुत ज़्यादा नाराज होते हैं। तो आप लोग किसी भी मंत्र का जाप कीजिए। अगर आप महिला हैं, पीरियड्स में हैं, मंत्र का जाप नहीं कर सकती हैं, आप स्विच वर्ड चैंट कीजिए, जो भी आपको ज़्यादा इजी लगे। बहुत सारे स्विच वर्ड की वीडियो है मेरे चैनल पर, पूरी प्लेलिस्ट है, तो एक बार जाइए चेक कीजिए और ज़रूर कीजिए, आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। इसके अलावा बहुत प्यारी सी टेक्निक है वाटर मैनिफेस्टेशन, जो कि मैं लाइव आके आप लोगों के साथ करने वाली हूँ 21 जून शाम 7 बजे। आप सभी रेडी रहिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुद का ध्यान रखिए, पॉजिटिव रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Bye.